वो कहते हैं नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA एंड आपका स्वागत करता हूं मैं आज के सेशन में, जहां पे as usual 10 mark sure shot success में अपन पढ़ने वाले हैं MENDELOWS MATRIX, about of chapter 1, strategic cost management. So guys, मैं 10 मिनट्स लूंगा exactly and this chapter will be done with my तकिया कलाम एग्जांपल, सो स्टे ट्यून्ड। अब मैं स्टार्ट करूं ये सेशन, उसके पहले please again subscribe the lectures, if subscribe the YouTube channel, uh, if you are liking the lectures, do like the thing also and share कर लेना अपने कलीग्स के साथ, जूनियर्स के साथ who will find this very very useful. Also same चीज मैं लेकर आने वाला हूं एएफएम के लिए, अगर आपका CA Final में ग्रुप 1 बाकी है, so same concept example wise 10 mark sure shot success in 10 minutes मैं एएफएम के लिए ला रहा हूं, जो आपके लिए ग्रुप 1 या ग्रुप 2 में आईबीएस के लिए यूजफुल हो सकते हैं। So click the bell icon right now. अब समझने की कोशिश करते हैं कि क्या होता है ये MENDELOWS MATRIX and why it was developed. So here we are. आप लोगों के पास अगर ये नोट्स है तो अच्छी बात है, अगर आप लोगों के पास ऑप्टिमाइज्ड है तो उसमें थ्योरी बुक में आपको मिल जाएगा ये पेज 1.12 पे, तो 1.11 एंड 1.12 आप लोगों को ओपन करना है बिकॉज ये दोनों पेजेस में से मैं करवाने वाला हूं। इन केस नहीं है देन इन दैट केस ये नोट्स आपको मिल जाएंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पे। तो नीचे कमेंट बॉक्स आपको अगर दिख रहा है देन उस कमेंट बॉक्स से आपको टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना है एंड वहां से you will get all the notes related to the MCQs, मेरे revision videos, all the resources related to SCPM, right? So you can download everything from there. Boss, एक MENDELOWS MATRIX क्या होता है? सो देखो, अपन we are a social animal, बोलते हैं ना, human being is a social animal, the only animal on earth जो इतना सोशली एक्टिव है। एंड अगर मेरे को बिजनेस करना है then in that case I can not operate a business in a silo. Silo मतलब मैं अकेला ही पूरा बिजनेस नहीं चला सकता, राइट? मेरे को बहुत लोगों का साथ लेना पड़ेगा और उनको साथ लेके चलना पड़ेगा, तब जाके मेरा बिजनेस ग्रो होगा, राइट? जैसे मैंने अभी इसके पहले एक वीडियो बनाया था ऑस्टोवॉल्स बिजनेस कैनवास मॉडल, उसमें मैंने जोमैटो का एग्जांपल दिया था। यहां पे भी मैं कुछ ऐसा ही एग्जांपल लेके आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूं that it is not you and only yourself, ये मैक्रो एनवायरमेंट आपके जो साथ में स्टेक होल्डर्स है उनको भी लेके चलना पड़ेगा। तो कौन है ये कि अगर मेरे को बिजनेस करना है then in that case who are these people जिनको मेरे को साथ में लेके चलना पड़ेगा। क्या मेरा एम्प्लॉय इंपॉर्टेंट है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर एम्प्लॉय खुश देन इन दैट केस वो कस्टमर को खुश रखेगा, कस्टमर खुश तो ऑटोमेटिकली मेरा सेल्स बढ़ेगा, it will add to my bottom line which is my profitability.
सेकंड, क्या मेरे को मेरे कस्टमर को खुश रखना पड़ेगा? बट ऑब्वियस, जब तक मैं क्वालिटी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज नहीं देता हूं, the customer will definitely not come back to me again. So I will have to ensure that the customer is also equally kept happy as the employee. So employee को भी खुश रखना है, कस्टमर को भी खुश रखना है। क्या मेरे को गवर्नमेंट को खुश रखना पड़ेगा? The answer is yes. If I do not pay taxes on time, आप सब तो you know chartered accountant students है, तो you know कितने ज्यादा फाइन्स, पेनल्टीज, टैक्सेस पे करने पड़ेंगे आपको, अगर इंप्रिजनमेंट भी हो सकता है if you are not taking care of the government as well. So यार इतने सारे स्टेक होल्डर है, सबको मेरे को साथ में अगर लेके चलना है तो क्या सबको इक्वल इंपॉर्टेंस दूं? The answer is in the MENDELOWS MATRIX. Mendelows बोलता है कि देखो इसमें दो पार्ट में, दो सेगमेंट में उसने ये स्टेक होल्डर्स को डिवाइड किया है। उसने बोला है एक सेगमेंट जिसको उसने बोला है पावर और दूसरा सेगमेंट जिसको बोला है इंटरेस्ट। सो यहां पे आप लोग अगर आप देख सकते हो तो ये जो वाई एक्सिस है इधर पूरा फोकस है पावर के ऊपर, एंड दो मेरा एक्स एक्सिस है इधर है पूरा इंटरेस्ट। अगर आपके पास ये नहीं है तो जैसा मैंने बोला टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो ये PDF, you will get it. If not you would also have your module ICAI module chapter 1, वहां से भी आपको ये मिल जाएगा। तो जब ये पावर की बात आती है तो few are very high power and very high interest, उसको नाम दिया है की players as per MENDELOWS, and उसने साथ में बोला है मैनेज देम क्लोजली। तो कौन है ये हाई पावर हाई इंटरेस्ट वाले लोग? तो मेरी नजर में अगर एज अ बिजनेसमैन पूछो, then in that case the customer is the most important person for my business who has the high interest in my products, in my services, and also has the high power. क्योंकि अगर वो कस्टमर को वो प्रोडक्ट पसंद नहीं आया, then in that case my product will not go long and it will just become short term. So for me the first person here is my customer, जिसके पास हाई इंटरेस्ट भी है और हाई पावर भी है। अगर मैं पढ़ाई के टर्म्स में बोलता हूं, then for me it is you yourself. Boss, आपका सीए बनने में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट किसको है? आप बोलेंगे सर पेरेंट्स को एंड एवरीथिंग माना, बट सबसे ज्यादा इंटरेस्ट आप ही को है, क्योंकि इसका जो बेनिफिट है वो डायरेक्टली आपको मिलने वाला है। हाँ, कुछ बेनिफिट मिलेगा आपके पेरेंट्स को, but direct highest benefit is going to be yourself, right? दूसरा, आप कितना अच्छा पढ़ाई करेंगे उतना अच्छा आपको मार्क्स मिलेगा, उतना जल्दी आप क्वालिफाइड प्रोफेशनल बनेंगे। तो हाई पावर, वो डिसिप्लिन का, वो मेहनत का भी आप ही के हाथ में है, राइट? सो मैं एग्जांपल यहां पे ले रहा हूं ऑफ your CA examinations और your CA curriculum. Who has the highest interest and highest power? It is yourself. And in terms of business, it is the customer, जिसको अपन बोलेंगे closely key players. Second, second जो मेरे लोग हैं, they are high interest and at the same time they have low power. वो है हमारे पेरेंट्स। सबसे ज्यादा अगेन अपने बाद किसी को इंटरेस्ट है अपने सीए बनने में तो it is definitely our parents. वो चाहते हैं कि यार बन जाए, बट क्या उनके हाथ में है क्या? नहीं। पावर उनके हाथ में है क्या? नहीं। पढ़ाई तो अपने को ही करना पड़ेगा। शायद वो थोड़ा बोल देंगे पढ़ ले, ये कर ले, दो दिन पांच दिन, बट इवेंचुअली तो it has to come from within our self. वैसे ही हमारे एम्प्लॉइज, उनको बहुत इंटरेस्ट है कि अपन जितना हो सके उतना बिजनेस को आगे बढ़ाए, so eventually even they will benefit. तो यहां पे आ जाता है मेरा high interest but low power. So ये, अ, किधर गया? हाँ, हाई इंटरेस्ट, ये रहा, ये मेरा high interest but low power, and these are the people affected, keep them informed, right? वो है मेरे एम्प्लॉइज। जो भी मेरी नई स्ट्रेटेजी आ रही है, जो भी मैं नया बिजनेस में एक्सपांशन कर रहा हूं, ये सब मेरे को उनको इन्फॉर्म करना चाहिए। थर्ड मेरा आ जाता है low interest but high power. वो है हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। उसको तुम्हारे बिजनेस में कोई बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है नहीं जो तुम कर रहे हो रोज डे टू डे। वो इंटरेस्ट अपने पेरेंट्स को है, डे टू डे मैं क्या कर रहा हूँ, कितना पढ़ाई कर रहा हूँ, वो इंटरेस्ट मेरे एम्प्लॉय को है कि मैं, अ, सब बराबर से बिजनेस डिसीजन ले रहा हूँ कि नहीं। So they have high interest, right? यहाँ पे गवर्नमेंट को या आईसीएआई को कोई इंटरेस्ट नहीं है आपसे, बट उनके पास हाई पावर है। गवर्नमेंट चाहे तो मेरा बिजनेस रातों रात बंद करवा सकता है, इंस्टीट्यूट चाहे तो मेरा कुछ भी कर सकता है, pass fail end of the day उन्हीं के हाथ में है। So what are they? They are low interest and high power groups. Obviously इन लोगों को भी ध्यान रखना है because इनके पास हाई पावर है और ये हाई पावर को यूज करके कुछ भी कर सकते हैं। आईसीएआई भी, गवर्नमेंट भी, सही बोल रहा हूं ना? सो, यहां पे क्या बोला मैं, थर्ड एग्जांपल मेरा आ गया high power but low interest. These are called as the marginal players. So monitor them and marginal minimum effort इन लोगों के लिए लगाते रहो, इनको खुश रखने के लिए। And the last is low interest and low power. So ये है मेरे कोई वन टाइम सप्लायर या मेरे एग्जाम्पल में जैसे हुए रिलेटिव्स, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनको कोई पावर भी नहीं है मेरे को इन्फ्लुएंस करने का। हाँ, एग्जाम टाइम पे आ जाएंगे वो मार्क्स रिजल्ट पूछने के लिए, वो अलग बात है, बट बाकी पूरे साल में ना उनको कोई इंटरेस्ट है मेरी पढ़ाई में, ना उनको कोई इंटरेस्ट है अपने में, बराबर के नहीं। वैसे ही मेरा कोई वन टाइम सप्लाई, उसने एक दो बार सप्लाई कर दिया तो उसको कोई बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, ये one time supplier can become Can upgrade itself over a period of time if it becomes a regular supplier. So अगर वो रेगुलर सप्लायर हो गया ना, तो मैं तो उसको high interest and high power के कैटेगरी में इंट्रोड्यूस कर दूंगा। सो, ये मेरे MENDELOWS MATRIX में, ओ आई थिंक मैंने एक मिस्टेक कर दिया यहाँ पे। सो, ये मेरा MENDELOWS MATRIX में यहाँ पे ये लो पावर लो इंटरेस्ट वाले लोग आएंगे, उनको मिनिमम एफर्ट लेके ठीक खुश रख दिया, एक बार रॉ मटेरियल आया उनको उतना पेमेंट दे दिया, उनका बात खत्म हो गया, राइट। हाँ, फिर मेरा हाई पावर और लो इंटरेस्ट वाला जो कैटेगरी था which is government and ICAI, वो है ये मेरा इन्फ्लुएंशियल ग्रुप, जिसको मेरे को सेटिस्फाइड रखना है because they have potential influence. क्या अभी अगर मैं आपको बोलूं ये मेरे लिए MENDELOWS MATRIX बना के दो, तो आप लोग आराम से बना पाएंगे इजीली। कैसे आप लोग को ध्यान में रखना है? आप लोग को ध्यान में रखना है high interest high power yourself, which is in our language who the customer. Second कौन है? High interest but low power, हमारा बेचारा एम्प्लॉय, हमारे बेचारे पेरेंट्स जो चाहते हैं हमारे लिए बेस्ट हो, बट पावर उनके पास नहीं है, पावर तो उनको पता है हमारे पास है। लो इंटरेस्ट हाई पावर जिनसे हम सब डरते हैं, हमारे माई बाप आईसीएआई या government, and low interest low power your relatives और your one time supplier. एक बार फटाफट इसको रीड कर लेते हैं एंड then फिर मेरे हिसाब से इसको बनाना भी चाहिए। तो let's see, so here it is, ये रहा मेरा MENDELOWS MATRIX, right. एक तरफ है interest, so high interest, right, and दूसरी तरफ है मेरा पावर, हाई पावर। यहां पे ये आ जाता है लो इंटरेस्ट हाई पावर। लिखते जाओ कौन कौन है। ये अपने एक एग्जांपल में हो गया हमारा कस्टमर, राइट। ये हमारे एग्जांपल में हो गया लो इंटरेस्ट हाई पावर हमारा गवर्नमेंट, बराबर है। फिर बाद में यहाँ पे मेरे एग्जांपल में हो गया, अ, high interest, sorry, ओ हाई पावर, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा कस्टमर। ये है हाई इंटरेस्ट बट सर ये है हमारा थोड़ा low power. So high interest low power में है हमारे पेरेंट्स, राइट, और हमारे एम्प्लॉइज। और फिर आ जाते हैं हमारे बेचारे लो इंटरेस्ट लो पावर, जो है हमारे रिलेटिव्स, या जिसको मैं बोल सकता हूं जो है हमारे one time suppliers, right. So this is how my MENDELOWS, uh, Yes, matrix looks like. Got it everybody? Right? So L P, uh, L I H I H P, sorry, L P H P. Done? Done, done, done. Okay. Okay, okay, okay. चलो अब एक बार इसको रीड कर लेते। चलो अब एक बार रीड कर लेते हैं इसको। I think मैंने, हाँ, interest power doesn't matter, concept से मतलब है, सो वो अपने को क्लियर है। अब रीड कर लेते हैं, आओ फटाफट। So the micro environment beyond the control of organisation, specially देखो एक होता है मैक्रो एनवायरनमेंट, बाहर की दुनिया, माइक्रो एनवायरनमेंट अंदर का game, especially the basis of competition, industry profitability, industry success factors, customers behavior, market regulations shall be analyzed to assess opportunities and threats to appraise the strategic posi-, position. Basically कहने का मतलब है कि macro environment plays a very important sorry role in the overall business scenario, because आप उसी से बने हो, आपका business उसी से बना है। Opportunities need to be exploited, whereas defense mechanisms shall also be created against threats which can be mitigated. So risk management is of key importance, very, very important to protect the organization. It will improve its strategic position. So यहाँ पे आ जाता है अपना MENDELOWS MATRIX. Do we consider all stakeholders or only those who are significant enough? तो उसने बोला all को consider करो, but categorically. सबसे important focus करना है ना तो customer या yourself के ऊपर करो, उसके बाद करना है तो employees और parents के ऊपर करो, उसके बाद करना है तो government और ICAI के ऊपर, और उसके बाद करना है तो वन टाइम सप्लायर या रिलेटिव्स के ऊपर। MENDELOWS MATRIX helps in considering the attitude of stakeholders while setting out objectives. High interest, high power, ये है ऐसा group of key stakeholders. Business will need to actively engage this group. Active engagement, boss, active engagement. Manage closely. Key player है बॉस, ये अपना की प्लेयर है। This group is likely to have a significant influence, yourself, customer, and maybe the driver behind the change or strategy. अगर customer ने बोला है कुछ उसको चाहिए, then in that case we will have to change the strategy and accordingly give him what he wants. They will likely to have the power to stop the or the change or strategy if they are unhappy. This is the group that requires most focus. Keep them updated on any strategic changes and empower to steer the direction of change. I think एकदम logical है। अब अपने को ये example के बाद समझ में भी आ रहा है that yes, this is high interest and high power group. Second, this group has an interest in what is happening.
Parents. However, they are unlikely to have the power to influence the change. They should be kept influence. Mummy papa मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है, मम्मी पापा मुझे ठीक नहीं है, मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब हूँ, थोड़ा आराम करना चाहता हूँ, जो भी है, keep them informed, keep your employees informed. भाई देखो नया प्रोडक्ट लॉन्च करने वाला है, इस प्रोडक्ट का प्राइस क्या होगा, स्ट्रेटेजी क्या होगा, everything. While they have little power themselves, they could attempt to join forces with a group with power. This group of stakeholder has the potential to move into high interest and high power group. So it is essential that they are kept satisfied. तो गवर्नमेंट को शांत रखो, बोलो भाई हम आपको टाइमली टैक्सेस दे पाएंगे, आप ज्यादा इंटरेस्ट और पावर हमारे पे ना दिखाइए। And then by keeping them satisfied, they are less likely to gain interest and exercise their power of influence. And last है मेरा, uh, low interest and low power. This group is likely to have an interest in the organization and its strategic direction. This is often due to their lack of power to influence a situation. They are likely to accept the position and show little resistance, if any. ये satisfied group है अपना. So that is how my MENDELOWS MATRIX is. आपको समझ में आ गया। अब आप लोग भी दो मिनट लीजिए, फटाफट गो थ्रू कर लीजिए, एक बार चाहिए तो वो डायग्राम बना लो, and that should be it. Hey, समझ गए एवरीबॉडी? ओके then, सो समझ में आया है तो बस ऐसे ही लेक्चर्स को सुनते रहिए, 10-10 मिनट के शॉर्ट्स को, एंड आपको कुछ एडिशनली चाहिए मेरे पास से, the comment box is open for you. आपका योर कमांड इज माई, क्या बोलते हैं उसको कि भाई आपका जो कमांड है वो हम करके देंगे, और क्या, सिंपल है। Hasta la vista, keep smiling, thank you so much, take care, bye.